हमारे साथ बात करने के लिए भारतीय जनता पार्टी के सांसद मनोज तिवारी जी। मनोज जी, आज मनीष सिसोदिया ने बैक टू बैक तीन बार आपका नाम लिया और उन्होंने कहा कभी आठ हज़ार कहते हैं, कोई सौ करोड़ कहता है, कोई एक सौ चौवालीस करोड़। दरअसल है कितने का घोटाला? क्योंकि वो लगातार कह रहे हैं घोटाले एक पैसे का नहीं है, बल्कि दुनिया की सबसे बेहतरीन पॉलिसी है ये।
देखिए, वो आज मैंने सुना उन्होंने हमारे 8000 करोड़ के हिसाब को बोला कि ये 8000 करोड़ क्या है। एक्चुअली उसमें 100 करोड़ मैंने कम बोल दिया था, अभी मैंने रिवाइज किया तो देखा वो 8100 करोड़ का हिसाब है और ये 8100 करोड़ अलग है। मैं अभी आपको समझाता हूं। 145 करोड़ का अलग है जो उन्होंने छूट दिया शराब व्यापारियों को, लिकर माफियाओं को। 30 करोड़ एक अलग फीस है जो काम शुरू करने के लिए वो सरकार के खजाने में जमा करना पड़ता है। और इसके अलावा जो 2% से 12% कमीशन किया गया, उस 10% का हिसाब लीजिएगा। देखिए, दिल्ली में अगर नॉर्मल बिजनेस चलता है तो करीब 24,000 करोड़ के आसपास के शराब का बिजनेस है। <clears throat> तो वो सारे जो अलग-अलग बोल रहे हैं ना, वो देखो जब क्रिमिनल माइंड होता है ना तो वो छोटी-छोटी बातों को मुद्दों में भटकाता है। 145 करोड़ भी है, 1 करोड़ भी है, इसके बाद 30 करोड़ भी है और 8100 करोड़ भी है। अब ये 8100 करोड़ हम आपको समझा देते हैं। उन्होंने शुरू में बोला लीकर पॉलिसी जो हम ला रहे हैं बेस्ट पॉलिसी है। बीच में जब वो फंसे थे तो बोले कि नहीं नहीं, ये तो एलजी साहब ने करा दिया था, ये हमने नहीं किया। आज उन्होंने फिर से बोला कि ये बेस्ट पॉलिसी है और बेस्ट पॉलिसी का इनको डेटा भी मिल रहा है। 87% शराब, विस्की और वाइन की बिक्री बढ़ गई। इनका खुद का स्टेटमेंट है कि इससे 9,500 करोड़ का रेवेन्यू मिलेगा। 9,500 करोड़ में कितना मिला है? 1,400 करोड़। तो 8,100 करोड़ 87% बिक्री बढ़ने के बाद भी अगर उस पैसे का हिसाब नहीं देंगे तो मनोज तिवारी तो मांगेगा, क्योंकि दिल्ली मांग रही है, हमारे क्षेत्र के लोग कह रहे हैं।
उनका कहना कि भ्रष्टाचार जैसी कोई बात नहीं है। दरअसल अरविंद केजरीवाल से भारतीय जनता पार्टी डर गई है। दिल्ली का जो मॉडल है इतना बेस्ट मॉडल है, खासकर एजुकेशन का और हेल्थ का, उसकी वजह से आप लोग घबरा गए हैं।
तो ये एजुकेशन मॉडल पे थोड़े cbi raid बढ़ी है, एजुकेशन मॉडल पे थोड़े हम 8,100 करोड़ बताए हैं। उसका तो हमारा एक अलग 2,600 करोड़ का केस है, उसमें हम बाद में बात करेंगे। लोकायुक्त ने मांगा है, उस पर हम बाद में बात। ये मनीष जी आप शायद बउआ गए हैं, ये, ये शराब घोटाले पे पूछा जा रहा है। आप देखिए, जब आदमी को सामने जेल दिख रहा होता है, फिर वो जरा लूट का पैसा वो भी जमा करना पड़ेगा, क्योंकि उधर प्रधानमंत्री जी ने लाल किले पे बोल दिया कि एक एक पैसा जमा करवाएंगे भ्रष्टाचारियों का।
तो अब उनको समझ में नहीं आ रहा है कि वो क्या बोल रहे हैं।
क्या आपको लगता है कि
ये शराब घोटाले की बात कर रहे हैं, एजुकेशन घोटाला और स्वास्थ्य घोटाला तो अभी अलग है।
क्या आपको लगता है 2024 में आम आदमी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी में कोई सीधी टक्कर होने की संभावना है?
अरे पहले वो स्टेट में तो सीधी टक्कर की स्थिति में खड़े रहे। भाई जो आदमी का उत्तराखंड में जमानत जब्त हो जाता है, उत्तराखंड में हर सीट पे, गोवा में दो सीट छोड़ के सब पे, उत्तर, उत्तर प्रदेश में चार सौ पचपन, चार सौ, चार सौ तीन सीट पे जमानत जब्त है। तो ऐसी स्थिति में वो बढ़े, हम कहाँ कह रहे हैं, लेकिन वो कह रहे हैं कि हम भ्रष्टाचार में नंबर वन करेंगे देश को। अब भ्रष्टाचार में नंबर करने के लिए थोड़ी हमारे देश का लोग किसी को सहायता देगा। शराब घोटाले पे सवाल है, शराब घोटाले पे जवाब दीजिए। और मुझे लगता है कि अब इनके पास जवाब है नहीं, ये भी जाएंगे सब अंदर।
एक अंतिम सवाल छोटा सा, वो बार बार कह रहे हैं कि अगले कुछ दिन में शायद मनीष सिसोदिया को गिरफ्तार कर लिया जाएगा, ये संभावना बार बार वो व्यक्त कर
ये तो संभावना अरविंद केजरीवाल जी तभी व्यक्त कर दिए थे जब हमने कहा था कि जांच किया जाए। हमने कहा जांच किया जाए तो कह रहे हैं कि अरविंद केजरीवाल बोल रहे हैं कि मनीष सिसोदिया जेल जाएगा। तो ये तो वो लोग का अपना क्या है, कौन किसको जेल भेज रहा है, ऐसा हमको नहीं मालूम भैया, हम गांव के आदमी हैं, हमको सीधा सीधा पता है कि शराब घोटाले में 8100 करोड़ ये जो बिक्री वाला रेवेन्यू नहीं आया, 145 करोड़ जो आप ऐसे छूट दे दिए, 30 करोड़ जो आप एक अलग छूट दे दिए, और भी जो 10% कमीशन दिए, उस सब का पैसा कहाँ है, बस दिल्ली को दे दो।
रहे हैं। मनोज तिवारी जी थे, बात कर रहे हैं, कह रहे हैं कि शराब घोटाले का मामला है, इस पर बात करनी चाहिए अरविंद केजरीवाल और मनीष सिसोदिया को। कैमरा मनोज के साथ नीरज पांडे, ABP news, दिल्ली।